नमस्कार दोस्तों, आज से लगभग 10 साल पहले अगर आप न्यूज़पेपर्स को उठा के देखोगे तो हर दूसरे तीसरे दिन एक एडिटोरियल मिलता था जो चाइना और भारत की Economy को कंपेयर किया करता था। इवन हर एक्सपर्ट ये बात करता था कि यार चाइना की Economy इतनी तेजी से ग्रो कर रही है, जबकि भारत और चाइना की दोनों की शुरुआत जो है वो साथ में हुई थी। हालांकि चाइना की जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी उसके पीछे एक बड़ा कारण था एक शॉर्टकट। चाइना ने जो शॉर्टकट लिया था वो शॉर्टकट था रियल एस्टेट सेक्टर के जरिए। मतलब चाइना के रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर बहुत तेजी से ग्रो हुई, पर ये जो रियल एस्टेट सेक्टर था इसके अंदर जो ग्रोथ थी वो नेचुरल नहीं थी बल्कि आर्टिफिशियली कराई गई थी। हुआ ये था कि चाइना ने कई सारी घोस्ट सिटीज बनाई थी, मतलब कि सरकार के द्वारा और इवन कंपनियों को जबरदस्ती लोन देके कई सारे घर का निर्माण कराया गया जिसके अंदर रहने वाला कोई नहीं था, बस घरों के निर्माण कराए गए। क्योंकि उन घरों के निर्माण से स्टील सेक्टर, लोहा लंगर, सीमेंट, ईंट के भट्टे, एम्प्लॉयमेंट, ये सब कुछ चलता था। ऐसी कंडीशन में कई सारी घोस्ट सिटीज जो है वो चाइना के अंदर क्रिएट हुई। अब जब हाउस की मात्रा बढ़ गई, घरों की मात्रा बढ़ गई, तो उसके बाद में चाइना के अंदर एक नया क्राइसिस आता हुआ दिखाई दे रहा है। मतलब जो चाइना का मॉडल था वो चाइनीज सामान की तरह ही शॉर्ट टर्म में अच्छा था, पर लॉन्ग टर्म के अंदर एक बड़े क्राइसिस को अनफोल्ड करता हुआ था। वहीं भारत का सामान की तरह ही अर्थव्यवस्था भी स्लो ग्रोथ थी, पर अब फास्टेस्ट ग्रोथ की तरफ आगे बढ़ रही है। आप यहां पर क्लियरली देख सकते हो कि भारत की Economy दुनिया के अंदर फास्टेस्ट ग्रोइंग Economy है, वहीं चाइना की Economy अब तिलमिलाती हुई दिखाई दे रही है। उसका बड़ा कारण है रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर उठाए गए शॉर्टकट्स। हुआ कुछ ऐसा कि रियल एस्टेट के अंदर जब जबरदस्ती ढेर सारे घर बनाए गए तो आज चाइना के अंदर कई सारे घर खाली पड़े हुए हैं। लगभग 1.4 बिलियन की आबादी चाइना के घरों को नहीं भर पा रही है। चाइना के अंदर लगभग 3 बिलियन हाउसेज जो हैं वो खाली हैं। मतलब चाइना की जो टोटल पॉपुलेशन है उससे 2 गुना ज्यादा घर खाली पड़े हुए हैं। ये इतने घर हैं कि यूएस की 10 गुना आबादी इन घरों के अंदर आ जाए, यूरोप की, वेस्टर्न यूरोप की लगभग 15 गुना आबादी यहां पर आ सकती है। चाइना की सबसे पॉपुलेटेड सिटी बीजिंग की 140 गुना आबादी इन खाली घरों के अंदर आ सकती है। इतने घर खाली पड़े हुए हैं। ऐसी कंडीशन में घरों की डिमांड क्रिएट नहीं हो रही। घरों की अगर डिमांड क्रिएट नहीं होगी तो जो रियल एस्टेट की कंपनी है जिन्होंने इन घरों को बनाया है उनके घर बिकेंगे नहीं और वो कंपनियां डिफॉल्ट करने लगेगी। और आप क्लियरली उस चीज को यहां पर देख सकते हो। एवरग्रांडे कंपनी और भी कई सारी कंपनियों ने यहां पर डिफॉल्ट किया है।
जैसे कि कंट्री गार्डन लगभग 7.6 बिलियन डॉलर के नुकसान में है। 50 में से 34 कंपनियों ने ऑलरेडी डिफॉल्ट कर दिया है। एवर ग्रांडे भी उनमें से एक है जो कि चाइना की सबसे बड़ी प्रॉपर्टी कंपनियों में से एक है। चाइना के अंदर ये जो क्राइसिस उभर के आ रहा है, इसकी वजह से चाइना की पूरी Economy ध्वस्त होती हुई दिखाई दे रही है। न केवल चाइना की Economy बल्कि चाइना का एडमिनिस्ट्रेशन भी। और अभी तक चाइना का एडमिनिस्ट्रेशन इस चीज के ऊपर ज्यादा कुछ कह नहीं रहा था, पर अब मजबूरी में चाइना की सरकार को इसके ऊपर कुछ बड़े स्टेटमेंट और कुछ बड़े कदम उठाने पड़े जो कि भी लॉन्ग टर्म के अंदर चाइना की Economy को और ज्यादा कमजोर करेंगे। अब ये सब कुछ कैसे होगा उसे मैं शुभेंद्र चौहान डिटेल में आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में एस टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाएगी। इसके अलावा यूपीएससी सीएसई की तैयारी करना इंडिया के टॉप एजुकेटर से, अगर आप लोगों को ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है दोस्तों, आप लोग Unacademy के ऊपर जुड़ सकते हो। Unacademy अब केवल ऑनलाइन ही रहा है, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं। अगर आप चाहते हो तो हमारे सेंटर्स के ऊपर विजिट कर सकते हो। इसके अलावा इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के अंदर आपको ये टीचर्स जो है वो पढ़ाने वाले हैं। आप बिल्कुल से Unacademy की ऑफलाइन क्लासेस के अंदर जुड़ सकते हो। चलिए दोस्तों, आप समझने का प्रयास करते हैं यहां पर क्या हुआ। देखो, मैंने आपको बताया कि चाइना की लगभग 34 में से 50 में से 34 प्रॉपर्टी कंपनियों ने, रियल एस्टेट के अंदर काम करने वाली कंपनियों ने डिफॉल्ट कर दिया है, मतलब लोन देने से मना कर दिया है। अब इसका असर चाइना की अर्थव्यवस्था के ऊपर क्या हो रहा है, थोड़ा सा उसे समझना। देखो, चाइना के अंदर जो रियल एस्टेट सेक्टर है, मैंने बताया वो छोटा मोटा सेक्टर नहीं है। डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ये 20% जीडीपी ग्रोथ को कंट्रोल करता है अकॉर्डिंग टू आईएमएफ। ऐसी कंडीशन में रियल एस्टेट सेक्टर जिसको डेवलप ही इसलिए किया गया था चाइना में ताकि रियल एस्टेट सेक्टर ग्रो होगा तो उसकी वजह से सीमेंट, स्टील, लेबर मार्केट ये सब ग्रो होंगे, क्योंकि ये सब रियल एस्टेट पे तो डिपेंडेंट है। अब जब रियल एस्टेट सेक्टर गिर रहा है तो ऐसी कंडीशन में ये सारे सेक्टर जो हैं वो गिरते हुए दिखाई देंगे। इवन रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर लोन किसने दिया था? ऑब्वियसली बैंक वगैरह ने। ऐसी कंडीशन में bank, non bank finance company ये भी अब लोन के अंदर डूबती हुई दिखाई दे रही है। इवन कई सारे शेडो बैंक के क्राइसिस चाइना के अंदर इसी रियल एस्टेट सेक्टर की वजह से आ रहे हैं। अब जब आप क्लियरली ये बात देख रहे हो कि यार बैंक जो है वो डिफॉल्ट कर रही है, प्राइवेट कंपनी जो कि यहां पर प्रॉपर्टी के अंदर काम कर रही थी वो डिफॉल्ट कर रही है, तो उसकी वजह से ओवरऑल मार्केट के अंदर चाइना में डिमांड जो है वो कम होने लगेगी और चाइना के अंदर Economy स्लो डाउन की स्थिति आने वाले समय में क्लियरली हम लोगों को देखने को मिल सकती है। अब आप अगर घर की बात करो तो देखो क्या हो रहा है कि हाउसिंग सेक्टर।
और प्रॉपर्टी सेक्टर, मैंने बताया 20% आबादी और लगभग 5 बिलियन लोग इस हाउसिंग सेक्टर के ऊपर डिपेंडेंट है। जब ये हाउसिंग सेक्टर के अंदर स्लो डाउन देखने को मिल रहा है तो इसी की वजह से बैंकिंग सेक्टर के अंदर भी स्लो डाउन आ रहा है, इसी की वजह से दूसरी जगहों पे भी स्लो डाउन आ रहा है। तो लोगों के पास में इतना पैसा होगा ही नहीं, जब पैसा होगा ही नहीं तो और घर नहीं खरीदाएँगे, घर और कम खरीदाने लगेंगे, जिसके कारण से और ज्यादा ये क्राइसिस जो है वो ग्रेव होता हुआ दिखाई देगा, जो आप क्लियरली यहां पर देख भी सकते हो इस ग्राफ के अंदर। ये 2020-21 का ग्राफ है, जिसके कारण से अब चाइना की सरकार को ऐसा लग रहा है कि यार नहीं, हम लोगों को रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर कुछ तो करना पड़ेगा, क्योंकि 5 मिलियन लोगों की आबादी डायरेक्टली इसके ऊपर डिपेंडेंट है और कई सारे डेवलपर जो हैं वो डिफॉल्ट कर रहे हैं। ऐसी कंडीशन में चाइना की सरकार द्वारा एक प्लान बनाया गया, जिसके जरिए दो बात कही गई। एक तो लोकल गवर्नमेंट यहां पर रियल एस्टेट सेक्टर की मदद करेगी और दूसरा बैंकिंग सेक्टर यहां पर रियल एस्टेट कंपनियों की मदद करेगा। यहां पर क्लियरली आप देख सकते हो चाइना के द्वारा यह कंसीडर किया जा रहा है कि जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है वो अनसोल्ड हाउस खरीद ले, फिर उसके बाद एक कैंपेन चलाए और लोगों को कहे कि तुम्हारे पुराने अपार्टमेंट छोड़ो, नए अपार्टमेंट में आओ, ताकि क्या हो, नए अपार्टमेंट के लिए डिमांड क्रिएट हो। अब ये जो पूरा प्लान है इसमें दो इशू है। पहला इशू क्या है कि जो लोकल गवर्नमेंट है उसे कहा गया कि आप अनसोल्ड घर खरीद लो, पर चाइना के अंदर लोकल गवर्नमेंट की हालत अच्छी नहीं है। लोकल गवर्नमेंट के ऊपर ऑलरेडी 23 ट्रिलियन डॉलर का लोन है। वहीं दूसरी तरफ लोकल गवर्नमेंट जब ये घर खरीदेगी तो घर खरीदने के बाद ये कैंपेन कर रही है, कैंपेन करके ये लोगों को प्रमोट कर रही है तुम्हारे पुराने अपार्टमेंट छोड़ के नए अपार्टमेंट में आ जाओ, जो कि सही बात भी है। आपको भी अगर कोई कहेगा कि अरे पुराने अपार्टमेंट छोड़ दो नए में आ जाओ, तो आप खुद भी कहोगे अरे पुराना घर छोड़ के एकदम नया घर मिल रहा है, क्यों ना चले जाए। पर नया घर आपको फ्री में नहीं दिया जा रहा, आपको बेचा जा रहा है। अब आप सस्ते रेट के अंदर नए घर खरीद भी लेते हो तो पुराने घर बिक नहीं रहे हैं क्योंकि रियल एस्टेट के अंदर स्लो डाउन है। ऐसी कंडीशन में आप सीधी सी बातें नए घर में नहीं जाओगे। वही चीज चाइना के अंदर देखने को मिल रही है, तो ये प्लान भी यहाँ पर फेल होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं दूसरी तरफ बैंक की तरफ से एक कोशिश की जा रही है, सेंट्रल बैंक द्वारा एक प्लान इशू किया गया जिसके अंदर 42 बिलियन डॉलर का लोन लोगों को दिया जाएगा ताकि वो लोग घर खरीद सके। पर ऑलरेडी लोगों के पास में तो घर हैं, वो जो खाली घर है वो कौन खरीदेगा? तो उसके लिए ये लोन दिया जा रहा है कम ब्याज दरों पर, और इवन डाउन पेमेंट भी यहां पर कम कर दी गई है। आप क्लियरली यहां पर देख सकते हो डाउन पेमेंट और इंटरेस्ट रेट दोनों को यहां पर कम किया गया, बट उससे कोई ज्यादा रिजल्ट निकलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि लोग दो तीन घरों का करेंगे क्या।
तो वो खरीद भी लेते हैं तो वो घर बिकेंगे कैसे? इवन क्योंकि घरों की डिमांड कम है, इस कंडीशन में रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर जैसे आप भारत में देखोगे तो लोग घर खरीद लेते हैं, दो तीन तीन चार भी खरीद लेंगे क्योंकि वो फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि घरों की डिमांड हमारे यहाँ पे लगातार बढ़ रही है, क्योंकि आबादी तेजी से बढ़ रही है। चाइना के अंदर क्या हो रहा है कि आबादी के अंदर स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, क्योंकि वहां पर वन चाइल्ड पॉलिसी और टू चाइल्ड पॉलिसी चली, जिसके कारण से लंबे समय में इन घरों की डिमांड बढ़ती हुई दिखाई भी नहीं दे रही। ऐसी कंडीशन में वो एक खराब इन्वेस्टमेंट होगा चाइना के अंदर कि लोग घर खरीद के रख ले, क्योंकि आने वाले समय में उसकी प्राइस कम होगी ना। भारत के अंदर हम लोग क्यों खरीद लेते हैं? क्योंकि प्राइस आने वाले समय में बढ़ने वाली है। ऐसी कंडीशन में लोग इन्वेस्टमेंट के लिए भी चाइना के अंदर इस तरीके के घर नहीं खरीद रहे हैं, जिसके कारण से चाइना के अंदर रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर क्राइसिस आता हुआ दिखाई दे रहा है। और यही क्राइसिस म्यूनिसिपालिटी का क्राइसिस बन रहा है, यही बैंक का क्राइसिस बन रहा है, यही शेडो बैंक का क्राइसिस बन रहा है, यही एफडीआई के इन्वेस्टमेंट का क्राइसिस बन रहा है। यानी कि चाइना की ओवरऑल Economy जो पहले रियल एस्टेट सेक्टर की वजह से ग्रो की थी, अब उसी रियल एस्टेट सेक्टर की वजह से डाउनफॉल की तरफ जा रही है। तो ये सारी चीजें चाइना के अंदर हम लोगों को देखने को मिल रही है। I hope आप लोगों को सारी बातें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ रिटर्न कमेंट करना। UPSC की तैयारी करना है, इंडिया के टॉप एजुकेटर से Offline Classes के अंदर पढ़ना है तो आप लोगों के पास बहुत अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन ही रहा है, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं। अगर आपको हमारे सेंटर के बारे में जानना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।